कि ये देनेट के बाद ये फिल्म देखा मैंने और फिल्म मुझे पता चला कि इस कोविड को लॉकड़ॉन में डेंजल वोशिंटन के लड़के नहीं तो खाने पर जाधा काम किया है क्योंकि एक्टिंग करना और काम ढूनना ये तो उसके बाप्टर डिपार्टमेंट है उस और ये रहे मेरे गोस्ट बात करेंगे इस फिल्म के बारे में तो बिना आपको वक्त बर्बाद के शुरूआत करते हैं आज कब लगों कि आज मैं बात करने वाला हूँ कुछी दिन पहले नेट्फिक्स पर आया हुआ फिल्म जैसे मैंने पहली कहा था बैकेट के बारे में चोरी, कंसर्प्ट और प्लॉट सब कुछ अच्छा है लेकिन लीड क्यरेक्टर के वज़े से मुझे फिल्कुरी पसंद नहीं आया मेरा पासनली जॉन डेविड वशिंटन से बोल दूश्मरी नहीं लेकिन मेरा पस इतना ही बोलना है कि आक्टिंग छोड़ दो प्रडूस रोड से गाड़ी स्लिप होकर जा के छोटे से घर में टकराती है जहां पे एक औरत और एक लड़का रह रहे होते हैं लेकिन उसकी गल्फिंड ऑन दो स्पॉर्ट मर जाने के बाद उसे बहुत बड़ा शौक लगता है हॉस्पिटल से सीधा उसी शौक को लिए वो आक्शि चालू कर देता और वहीं से उसका जान हतिली पे लेकर भागना शुरू हो जाता और फिल्म के अंत तक हमें पता नहीं चलता है कि उसके ओपर कौन और क्यूं गोली चला रहा है लेकिन जो कुछ भी हो हम दर्शेवों को भी उसके साथ जुड़े रहने की गोजा मिलती है औ और वो कैसे बचेगा एक हिंट भले हमें हस्पाटाल में पुलिस ऑफिसर से बात करते मिल जाता है लेकिन वो पूरे ग्रीश में ऐसे हालत में बाद रहा होता है और अंत में उसे पता चलता है कि गलत समय पर वो सही जगय पे था और उसके वज़े से उसने जो देखा वो उसने नहीं देखना चाहिए था और जो उसने देखा अगर वो किसी से कह देता तो आने वाले रैलियू में बहुत बड़ा बावाल खड़ा होता अरे ओब्यूस है ऐसे ही अगर एक तरफा फिम दिखाओगे तो लोगों को इंट्रेस तो आए गई देखने में और सब बनाया रखती है और अन तक आपको इसके सच का पता नहीं चलता और जब आपको लगे कि आपको इसका पीछा कौन और क्यों कर रहा है यह पता चल गया है वहीं पर नया राज खुल जाएगा और फिर से लीड हमारे साथ उसी सुल्जे हुए गुत्ती में उलज जाएगा इसब भंगावा देखने में आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा और मुझे भी बहुत ही पसंद आया लेकिन इस लीड हीरो की एक्टिंग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई बहुत ही डल है और मुझे इसे लगा कि वह और आक्टर को लेते तो और अच्छा हो और इस फिल्म के अंदर ये एक आम आदमी है इसलिए हमें ज्यादा एक्शन देखने को नहीं मिलता है लेकिन इसके रिफ्लिक्स एक आम आदमी जैसे बिल्कुल भी नहीं है फाइटर जैसे है तो अगर आपको एक चीज़ दिखानी है तो थोड़ा धंक से तो दिखाओ आ अंदेरे में रखके चूटियां बनाओ उससे कोई फाइदा नहीं होने वाला है लेकिन डिरेक्शन और सिनेमेटर ग्राफिक मुझे इस फिल्म का बहुत ही पसंद पाया और एक्टिंग के अलावा सबसे जादा घटिया एकदम लो बजट और पथेटिक मुझे इस फिल्म बच्चें को जादा को समझने आना ला है लेकिन तो भी बच्चें बैठके फिल्म को देख सकते हैं अगर उन्हें देखना है तो वैसे बिस फिल्म के इंदर में कोई ज़्यादा बोल्ट सीन है नाए फिर जादा खून खराबा है और ये फिल्म आप बढ़ों के साथ आपको पता चल जाएगा लेकिन ये एक विज्वली इंपेर्ट फ्रेंडली फिल्म जरूर है कि इसके अंदर आपको इंग्लिश ऑडियो डिस्क्रिप्शन जरूर मिलेगा तो अगर आप एक घंटा पचास मिनिट का एक्शन क्राइम सब्सक्राम आप देखना चाते हो और अगर आपके पास देखने के और कुछ नहीं तो यह देखना वरना कोई खास तो नहीं है और ना है कोई खास एक्टिंग है काफी बोर हो जाओगे कुल ज्यादा एक्साइट्मेंट भी आपको इस फिल्म के लिए बिल्कुली ले नहीं जाती सिर्फ सब्सक्रिद करके रख अगर आपने जाकर यह देखा तो मुझे जरूर बताना है कि आपको इस व्लोग में इतना इची अगर आपको मेरे दूसरे व्लोग में पसंद आता है तो उसे लाइक से सब्सक्राइब जरूर कीज़ें सब्सक्राइब हो एंटिल आइकन दबाने का ताकि मेरे जबी भी न आपके देख सकते हो आप से फिर्म व्लोग तक होगी मेरे दूसरे व्लोग पे तिल देन टेंसे लेंने करें यह मावाव को परिशंग करें आप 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 आप